नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो इस वक्त की बड़ी खबर है, भारत के सैनिकों ने चीन के पीएलए आर्मी को खदेड़ा है। तो जिस तरीके से चाइना हमें आंखें दिखा रहा था और वो हमें ये दिखा रहा था कि अब डोकलाम जैसी स्थिति वहां पर पैदा हो चुकी है Ladakh में, तो उसको ये समझना चाहिए कि अब भारत ने कमर कस ली और जिस तरीके से मुंहतोड़ जवाब भारत के सैनिकों ने दिया है, इससे ये साफ हो गया है कि डोकलाम की तरह अब चीन के सैनिक वापस जाएंगे। तो अब जिस तरीके से चाइना ताइवान को धमकी दे रहा है, उस पर कब्जा करने की बात कर रहा है, जबरन उसे लग रहा है कि भारत भी ताइवान है, लेकिन उसे समझना चाहिए कि जिस तरीके से आज पूरी दुनिया भारत का लोहा मान रही है, जी सेवन में भारत को शामिल करने की बातें चल रही है, उस वक्त चाइना को भारत से भिड़ने की जरूरत नहीं है, चाइना खुद ही टूट जाएगा। जिस तरीके से उसके आपसी कलह चल रहे हैं ताइवान, तिब्बत और हांगकांग में, जिस तरीके से उसके विरोध में प्रदर्शन हो रहे हैं, चाइना को इस वक्त अपने आप को बचाने की जरूरत है, ना कि भारत जैसे शक्तिशाली देश से उलझने की। तो जिस तरीके से चाइना ने ये कहा था कि भारत इस वक्त जो उसके विवाद है, सॉरी तो जिस तरीके से चाइना जो विवाद चल रहा है सीमा पर, उसको कहा गया था कि भारत के तरफ से भारत ने हस्तक्षेप, भारत के सैनिक उसकी सीमा में घुसाए थे। global times ने जिस तरीके से प्रोपेगेंडा फैलाया, जिस तरीके से झूठ फैलाया, उन्होंने कहा कि गलवान घाटी जो हमारे भारत का है और भारत का अभिन्न हिस्सा है, जिस तरीके से उसको अपना बताया और उन्होंने कहा कि वो चाइना के अधिकार में आता है। तो जिस तरीके से global times ने भारत को डराने की कोशिश की, क्योंकि उसकी जो बौखलाहट है वो इस वजह से है क्योंकि वो पूरी तरीके से घिरा हुआ है, वो उन्नीस सौ बासठ का भारत समझने की गलती कर रहा है। और इस वक्त अगर चाइना को जरूरत है तो अपने आप को बचाने की जरूरत है। इस वक्त उन्नीस सौ बासठ की नेहरू सरकार नहीं है, इस वक्त Modi सरकार है और Modi सरकार दुश्मनों से लड़ना बखूबी जानती है। जिस तरीके से हमने पाकिस्तान को सर्जिकल स्ट्राइक करके बिना खरोच के उसको भगाया, और global times ने लिखा था कि भारत को सीमा पर शांति के लिए पश्चिमी देशों के नजरिए से चीन के बारे में सोचना बंद कर देना चाहिए था। इसका मतलब यह है कि चीन ने हिंदुस्तान को ये धमकी देते हुए कहा कि कोरोना पर दुनिया जो सोच रही है उसे नजरअंदाज करते हुए भारत को अलग सोच रखनी चाहिए, क्योंकि भारत लगातार चाइना का विरोध इस पर करता आ रहा है। यहां तक कि डब्ल्यू एच ओ में भी भारत ने चाइना के विरोध में वोट किया था और भूमिका की, कोरोना वायरस पे चाइना की भूमिका की जांच करने की मांग की थी। दूसरी तरफ जिस तरीके से उसके व्यापार बंद किए जा रहे हैं, जिस तरीके से कंपनियां चाइना से विमुख होकर भारत आ रही है, तो उसकी बौखलाहट साफ नजर आ रही है। इसीलिए वो इस तरीके से बयानबाजी कर रहा है। जिस तरीके से global times ये कह रहा है कि चाइना के गुनाहों को भारत को भूल जाना चाहिए और चाइना के फेवर में रहना चाहिए। इस वक्त global times यही धमकाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन चाइना को यह समझना चाहिए कि आज का जो भारत है उसकी उसकी धमकी से डरने वाला भारत नहीं है, बल्कि आज का जो भारत है वो उन्नीस का बदला लेने वाला ये नया हिंदुस्तान है और ये चाइना को सबक सिखाएगा। जिस तरीके से हाई लेवल पर मीटिंग चल रही है, जिस तरीके से भारत ने पूरी तरीके से कमर कस ली है, सीमा पर जिस तरीके से बंकर बना दिए गए हैं, पूरी व्यवस्था कर ली है, रक्षा मंत्रालय ने जिस तरीके से 155 बीएमपी गाड़ियों का ऑर्डर दे दिया है, लगातार ये वही गाड़ियां हैं जो चाइना ने अपने एक वीडियो में दिखाई थी कि हमारी तैयारी के लिए पूरी तरीके से सीमा पर हमने तैयारी कर ली है। और अब भारत ने भी उसी के तरीके से, जिस तरीके से चाइना दिखा रहा है उसी तरीके से तैयारी कर ली है और पूरी तरीके से जवाब देने के मूड में है। तो अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ दिन पहले ही बयान दिया था कि प्रधानमंत्री Modi अच्छे मूड में नहीं है। उनका ये साफ इशारा था कि अब चाइना बचने वाला नहीं है। जिस तरीके से उसे डोकलाम में वापस जाना पड़ा था, अब उसी तरीके से उसको वापस जाना पड़ेगा। ये उन्नीस सौ बासठ का भारत नहीं है, आज का भारत उन्नीस सौ बासठ का बदला लेगा। और जिस तरीके से चाइना की विस्तारवादी नीति रही है, उसके अन्य देशों में वो जिस तरीके से ताइवान पर को धमकी दे रहा है, जबरन उस पर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है, ये पूरी दुनिया समझ गई है। और इसीलिए अब वो देश भी हमारे साथ हैं जो चाइना के विरोध में खड़े हुए हैं। कोरोना वायरस पर एक तरफ चाइना ने पूरी दुनिया में कोरोना वायरस फैलाया, अब पूरी दुनिया कोरोना वायरस से लड़ रही है, और दूसरी तरफ उसकी विस्तारवादी नीति किस तरीके से है कि वो सीमा पर आ जाता है और भारत में घुसने की कोशिश करता है, लेकिन भारत के सैनिकों ने उसके विस्तारवादी मंसूबों पर पानी फेर देगा। और पूरी दुनिया का समर्थन देखें तो वो भारत की तरफ है। जी सेवन में जो देश हैं वो पूरी तरीके से भारत के मित्र देश हैं। वहीं पर बात करें जो अन्य देशों को शामिल करने की बात की जा रही है, चाहे वो रशिया हो, भारत हो, ऑस्ट्रेलिया हो या फिर साउथ कोरिया हो, वो भारत का लगातार समर्थन कर, करते आए हैं। हमने देखा है कि पुतिन से किस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi के अच्छे रिश्ते हैं और वहीं पर ऑस्ट्रेलिया के कितने अच्छे रिश्ते भारत से हैं। तो ये देखना चाहिए चाइना को कि इस वक्त उसे अपने आप को बचाने की कोशिश करनी चाहिए। वो पूरी तरीके से घिरा हुआ है, ना कि भारत से पंगा लेने का समय। और वहीं पर दूसरी बड़ी खबर आपको बता दें किस तरीके से omar abdullah की बौखलाहट सामने आ रही है। कुछ दिन पहले ये पाकिस्तान का राग गाते थे, लेकिन अब ये चाइना के पक्ष में नजर आ रहे हैं, क्योंकि जो दुश्मन होगा वो इनका दोस्त होगा, क्योंकि ये देश विरोधी बातें करेंगे, देश के विरोध में ही अपना पक्ष रखेंगे। देश में जब लोग मांग कर रहे हैं चाइना को बायकॉट करने की, उस वक्त किस तरीके से omar abdullah तंज कस रहे हैं उन लोगों पर जो चाइना को बायकॉट करने की बात कर रहे हैं, चाइना के जो प्रोडक्ट हैं उनको बायकॉट करने की बात कर रहे हैं। तो आपको बता दें कि फ्रेंड्स ऑफ आरएसएस ने एक वीडियो शेयर की थी ट्विटर पर, जिसको देखकर omar abdullah चिढ़ गए हैं। उन्होंने तुरंत Milind Soman ने एक कदम उठाया था। उन्होंने कहा था कि मैं अभी जिस तरीके से हालात चल रहे हैं सीमा पर और एक तरफ से हम चाइना को सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम कोई भी प्रोडक्ट उनका यूज कर रहे हैं तो इसका मतलब ये सीधे तौर पर है कि हम चाइना को सपोर्ट कर रहे हैं। हमारे जवान सीमा पर चाइना से लड़ रहे हैं और हम चाइना का समर्थन दे रहे हैं। इसी वजह से उन्होंने tik tok डिलीट किया था, क्योंकि tik tok से हमने देखा कि किस तरीके से इतना यूथ, हमारी जो जनरेशन है वो किस तरीके से बिगड़ रही है और वहीं पर चाइना को कितना मुनाफा हो रहा है। ये tik tok ही नहीं, चाइनीज के जितने भी प्रोडक्ट और ऐप्स हैं उनको डिलीट करने की बात कही थी। सोशल मीडिया पर लगातार इसकी मुहिम चलाई जा रही है, लोग मेड इन चाइना बाइकॉट करने की बात कर रहे हैं, लेकिन omar abdullah को ये बात पसंद नहीं आई। Milind Soman ने वीडियो शेयर किया था और उसमें उन्होंने कहा था कि उन्होंने चाइनीज ऐप tik tok को अलविदा कह दिया है और साथ में ही एक और वीडियो थी जिसको sonam wangchuk ने शेयर किया था। उन्होंने कहा था कि किस तरीके से हम चाइना की कमर तोड़ सकते हैं अगर हम चाइना के जो प्रोडक्ट हैं उसे बाइकॉट करें। ये वही sonam wangchuk हैं जिन पर थ्री इडियट्स फिल्म बनी थी, क्योंकि ये किस तरीके से पर्यावरण संरक्षण का काम कर रहे थे और किस तरीके से इनसे प्रभावित होकर एक मूवी बनाई गई। तो ये देखने वाली बात होगी कि वो किस तरीके से देश हित में बातें कर रहे हैं। और वहीं पर omar abdullah को ये बात रास नहीं आई और उन्होंने कहा कि समस्या का समाधान हो गया है। tik tok अब ये सुनिश्चित करेगा कि चीन Ladakh के उन क्षेत्रों को खाली कर दे जहां उसने कब्जा किया हुआ है। तो omar abdullah क्या चाहते हैं कि चाइना को हम आर्थिक रूप से कमजोर ना करें, हम उसके प्रोडक्ट को यूज करें, हम उसके ऐप को बाइकॉट ना करें, पूरी तरीके से चाइना को समर्थन दें और हमारे सैनिक सीमा पर उनसे लड़ते रहें, लेकिन हम चाइना को सपोर्ट करते रहें। तो इनकी मानसिकता इसी तरीके से दिखाई देती है। जब कोई भी अगर बात होती है देश के विरोध में तो सबसे पहले ऐसे ही लोग सामने आते हैं जो लगातार इस बात का समर्थन करते आ रहे हैं, जो आतंकवादियों का समर्थन करते हैं, जो पाकिस्तान का समर्थन करते आ रहे हैं, चाहे वो कोई सा मुद्दा हो, सर्जिकल स्ट्राइक होती है तो ऐसे लोगों को सबसे ज्यादा दुख पहुंचता है। और वहीं पर बात करें राहुल गांधी, तो किस तरीके से अब इस वक्त राहुल गांधी को देश के साथ खड़े होने की जरूरत थी, लेकिन वो सरकार से सवाल पूछ रहे हैं, लगातार वो चाइना का सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप देश का मनोबल बिगाड़ते हैं, अगर सैनिकों का मनोबल गिराने की कोशिश करते हैं तो आप पूरी तरीके से चाइना को समर्थन कर रहे हैं। क्योंकि राहुल गांधी ने जो कहा कि पूरी, पूरे देश में असंतोष फैला हुआ है, पूरा देश डरा हुआ है, जो उनका पत्र Congress की तरफ से गया था, इससे ये साफ नजर आता है कि Congress किस तरीके से पूरे देश को डराने की कोशिश कर रही है, जबकि हमारे सैनिक सीमा पर किस तरीके से लोहा ले रहे हैं, चीनी सैनिकों को मुंहतोड़ जवाब दे रहे हैं, चाइना से लड़ने के लिए तैयार है, लगातार तैयारियां चल रही हैं। जब से ही Ladakh में चीनी सैनिकों ने गतिविधि बढ़ाई है, उन गतिविधियों के बाद भारत ने भी गतिविधियां बढ़ा दी और अब हालात ऐसे हैं कि सीमा पर दोनों देशों के सैनिक आमने सामने खड़े हैं। और जिस तरीके से अभी हमने एक वीडियो देखी थी कि भारत के सैनिकों ने मुंहतोड़ जवाब दिया है, चीनी सैनिकों को खदेड़ा है, तो ये समझ में आना चाहिए कि हमारे जो सैनिक हैं पूरी देश की रक्षा के लिए वो समर्पित हैं और वो सीमा पर हमारे लिए लड़ रहे हैं। तो इस वक्त में राजनीति छोड़कर ऐसे नेताओं को देश के साथ आना चाहिए, लेकिन इनकी मानसिकता जो है वो देश विरोधी है और देश को तोड़ने वाली है, तो ये उनके साथ नहीं आ सकते। वहीं पर अगर हम बात करें चाइना की, तो चाइना और चाइना की जिस तरीके से विस्तारवादी नीति है, अब भारत उसको मुंह तोड़ जवाब देगा। Ladakh में भारत ने भी अब अपनी सेना बढ़ा दी है, एम आमने सामने है। इंडियन आर्मी की पूरी तैयारी हो चुकी है और आर्मी चीफ ने दौरा भी कर लिया, हाई लेवल की मीटिंगें चल रही हैं। और वहीं पर चीन आज के भारत को उन्नीस सौ बासठ का भारत समझने की गुस्ताखी ना करे, वो ये भूल नहीं कर सकता, क्योंकि आज नेहरू सरकार नहीं है। नेहरू के सरकार में चाइना को मदद मिल गई होगी, जो इंटरनल मदद मिली थी चाइना को, लेकिन इस वक्त की सेना और सरकार एक साथ खड़ी है और उसके साथ में एक सौ तीस करोड़ जनता भी उनके साथ खड़ी हुई है। और वहीं पर अगर बात करें तो पूरी दुनिया का समर्थन भी भारत के तरफ है। चाइना पूरी तरीके से अलग थलग पड़ा हुआ है और उसको इस वक्त समझने की जरूरत है, क्योंकि भारत से पंगा लेना उसे बहुत ही महंगा पड़ेगा, वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा, क्योंकि उसके जो आपसी कला है वो पूरी तरीके से टुकड़ों टुकड़ों में बटेगा। और चाइना को ये बात जल्द से जल्द समझ लेना चाहिए और डोकलाम की तरह उसको जल्द से वापस चले जाना चाहिए और जो सीमा पर वो गतिविधियां कर रहा है उसे जल्द ही उसे बंद कर देनी चाहिए।